पंचायत चुनाव की हर नई अपडेट के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और इसको लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। लीजिए, आपको एक नई खबर और बता देती हूँ हरियाणा पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई। क्या हरियाणा पंचायत की चुनाव की डेट घोषित हो गई है, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगी, तो वीडियो को पूरा देखिए। जो नई खबर है वो ये है कि डिप्टी सीएम की अध्यक्षता में बनी कमेटी का समय छह माह और बढ़ा दिया गया है। नया जिला, उपमंडल और ब्लॉक के लिए बनी थी कमेटी और एक अप्रैल से नहीं हुए घोषित, तो जनगणना का कार्य पूरा होने तक करना होगा इंतजार। प्रदेश में नए जिले, उपमंडल, पंचायत समिति आदि के गठन के लिए डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला की अध्यक्षता में बनी कमेटी का समय छह महीने और बढ़ा दिया गया है। यदि इकतीस मार्च तक कमेटी प्रदेश में बदलाव नहीं करती तो नई घोषणा नहीं करती तो उसका समय आगे भी बढ़ाना पड़ सकता है, क्योंकि एक अप्रैल से जनगणना का कार्य शुरू होगा, इसलिए एक अप्रैल से जनगणना का कार्य न होने के तक किसी भी जिले, उपमंडल या पंचायत समिति के सीमा में फेरबदल नहीं किया जा सकता। और उनकी अध्यक्षता में पिछले साल 10 अप्रैल को गठित की थी। इसमें शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर और सहकारिता मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल को भी शामिल किया गया था। 11 महीने की बैठक तो हुई, लेकिन कोई भी नया जिला, उपमंडल, पंचायत समिति आदि नहीं बन पाई। हालांकि 107 नई पंचायतों की घोषणा भी कुछ समय पहले हुई है, जिनकी वार्डबंदी का कार्य चल रहा है और इसी वजह से पंचायत चुनाव भी अटक गए हैं। और मनोहर लाल जी ने भी पार्ट वन में भी तत्कालीन कृषि मंत्री ओम प्रकाश धनखड़ की अध्यक्षता वाली कमेटी में में भी सिफारिश पर चरखी दादरी को जिला बनाया गया था और अभी गोहाना, हांसी, डबवाली, असंध आदि को भी जिला बनाने की मांग उठ रही है। नारनौंद महेंद्रगढ़ में भी विवाद चल रहा है और ये जो नई पंचायतें बनी हैं इनकी वार्डबंदी भी अभी नहीं हुई है, इस वजह से पंचायत चुनाव में देरी होती जा रही है और ये ये पंचायत चुनाव मई या जून में होने की संभावना जताई जा रही है सूत्रों के माध्यम से। और हरियाणा पंचायत चुनाव में एक बड़ी खबर ये भी है कि KisanAndolan अभी तक खत्म नहीं हुआ है और जो भी कोर्ट में केस गए हुए हैं महिला आरक्षण का और भी कुछ केस गए हुए हैं, इस वजह से भी पंचायत चुनाव देरी से होना संभावित है और इस वजह से पंचायत चुनाव में देरी होती जा रही है। और अभी हमारे सीएम ने भी ये कहा था कि माहौल ठीक नहीं है और कोरोना भी फिर से बढ़ता जा रहा है, इस वजह से भी पंचायत चुनाव में देरी हो सकती है। तो ये देखिए, पंचायत चुनाव में देरी के बहुत बड़े-बड़े कारण हैं और इनको सरकार अभी दूर नहीं कर रही है, इस वजह से पंचायत चुनाव देरी से होंगे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई हर नई अपडेट से हम आपको सबसे पहले अवगत करवाते हैं, इसलिए आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर नई सूचना पंचायत की हम आपको देते रहें।